तो दोस्तों आज है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ सितंबर और बात करेंगे इस वीडियो के अंदर Tata Power की। दोस्तों Tata Power आज आपको देखने को मिलेगा 231.95 पे बंद होता हुआ देखने को मिला, पॉइंट सेवन फाइव रुपीज़ आपको देखने को मिलेगा, आज बढ़ता हुआ देखने को मिला है। सी आज एक खराब मार्केट था, लेकिन उसके बावजूद कह सकते हैं कि जो स्टॉक के अंदर रिकवरी आती हुई देखने को मिली फ्रॉम द डेज लो, वो काफ़ी बढ़िया था। लेकिन ये लगातार दोस्तों इसके बारे में कमेंट्स भी आते हैं कि सर ये बढ़ नहीं पाता है। आज हुआ क्या, two twenty nine point one zero पे ओपन होता है, मार्केट्स ख़राब थे बिकॉज आज फेड का जो आ, कह सकते हैं पूरा निकल के आया था, उसका ऊपर रिएक्शन हमको भी देना था, तो वो हम हमारा रिएक्शन एक डेफिनेटली नेगेटिव आता हुआ देखने को मिलेगा because 75 basis point rate hike किया गया। बट ओवरऑल इतना ज़्यादा नेगेटिव क्यों नहीं आया, because market 75 basis point तक ठीक था और ठीक रहा। 227.45 अगर आप देखेंगे यहाँ पे आज लो लगाता हुआ देखने को मिला, लेकिन 233.50 का आज हाई भी लगता हुआ देखने को मिला। तो आज का session on and all interesting था, बढ़िया था और कह सकते हैं कि यहाँ पर स्टॉक जो था आज आपको रिकवर अच्छा होता हुआ देखने को मिला from the days low. But important question वही निकल के आता है कि शेयर के अंदर हम बड़ी तेज़ी क्यों नहीं देख पा रहे हैं, वो 250 का लेवल क्यों क्रॉस नहीं हो पा रहा है, यहाँ पर जो बाकी के पावर स्टॉक्स कर रहे हैं उस प्रकार का मूव क्यों आता हुआ देखने को नहीं मिल पा रहा है। इसी के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे बिकॉज Tata Power अपना आप में आप सबको पता है कि इतनी बड़ी कंपनी है, उसके बावजूद भी शेयर अगर आपको नहीं बढ़ पा रहा है तो इसके पीछे के रीजंस क्या है, इनके ऊपर बात करेंगे एंड इसके अंदर लॉन्ग टर्म में क्या कुछ हो सकता है वो भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट वीडियो वाला है, तो पूरा देखिएगा। तो दोस्तों अगर आप इसके शेयर होल्डर तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कंपनी का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो जानना, पावर पोर्टफोलियो जानना। तो यहाँ पे हम पावर पोर्टफोलियो के बारे में सबसे पहले बात करेंगे। सी इसके अंदर ऑर्डर बुक बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्रेजेंटली आप देखेंगे तो कंपनी के पास 12,808 मेगावाट के various thermal, hydro, renewable power plants आपको देखने को मिलते हैं, पावर प्रोजेक्ट्स रहते हुए देखने को मिलते हैं। Out of total capacity thermal account जो 69% है इसका टोटल कैपेसिटी, उसमें से 14% सोलार का, 7% विंड का आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर हाइड्रो का 7% और वेस्ट हीट रिकवरी का 3% जो है वो कंपनी करती हुई देखने को मिलती है। सी कंपनी कितनी बड़ी है ये आपको समझ में आएगा आने वाले समय में, जैसे आपको मैं बताते जाऊंगा वीडियो में आगे आगे। कंपनी के पास दोस्तों 4000 मेगावाट का अल्ट्रा मेगा पावर प्रोजेक्ट भी है जो Mundra based super critical coal technology पे चलता है। इस प्रोजेक्ट अकेले का अगर आप देखेंगे ना तो इकतीस परसेंट ऑफ टोटल कैपेसिटी, पैंतालीस percent of thermal capacity of the company जो है वो जनरेट करता है। तो ये सिर्फ एक अकेला जो आपको प्रोजेक्ट देखने को मिलता है वो इतना काम करता हुआ देखने को मिलता है। आप कंपनी का विजन समझिए, गोइंग फॉरवर्ड किस प्रकार से काम करेगी, बिकॉज ये इंपॉर्टेंट है समझना। जैसे आज शेयर में ज़रूर आपको देखने को मिलता है उतार चढ़ाव काफ़ी, और वो उतार चढ़ाव मोस्टली आपको देखने को मिलेगा एक रेंज में टिक गया है। लेकिन आप सम, जब दोस्तों कंपनी का विजन समझेंगे, कंपनी की बातें समझेंगे कि आने वाले समय के अंदर कंपनी क्या करेगी, तब जाके ही दोस्तों यहाँ पे विश्वास आपका आता हुआ देखने को मिलेगा। इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ बिकॉज इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आते हैं कि सर इसके अंदर हम क्या करें, कब जाके पैसा बनता हुआ देखने को मिलेगा, इसीलिए दोस्तों ये वीडियो पूरा बना रहा हूँ। सब कंपनी का विजन समझिए। कंपनी ने साफ साफ क्या कहा है, गोइंग फॉरवर्ड जो कंपनी है वो इंक्रीज करेगी अपनी कैपेसिटी कंसंट्रेशन जो थर्मल सोर्सेज क्लीन एनर्जी से आती है। सब लोग क्लीन एनर्जी के ऊपर बढ़ रहे हैं। कंपनी का फोकस किस पे? कंपनी का फोकस ये है कि आने वाले समय में बाय 2025 जो कंपनी का टोटल एक्सपांड होगा वो क्लीन और ग्रीन एनर्जी में 60 परसेंट तक होगा, 80 परसेंट दो हज़ार तीस तक। और कंपनी कह रही है कि वो कार्बन न्यूट्रलिटी फेज में आ जाएगी जिसमें कार्बन जीरो हो जाएगा, वो है 2050, 2050। तो आप समझ लीजिए कि 2050 तक कंपनी क्लीन और ग्रीन एनर्जी के ऊपर आपको काम करते हुए देखने को मिलेगी, नो कोल। प्रेजेंस क्या है कंपनी का? प्रेजेंस अक्रॉस वैल्यू चेन। आप समझिए कंपनी के पास EPC, O N M, transmission and distribution, thermal and renewable, ये सब आपको देखने को मिलेगा। अब एक ईच सेगमेंट का आप समझिए, जनरेशन सेगमेंट जो आता है वो सैंतीस परसेंट कंपनी का रेवेन्यू में जनरेट करता है, रिन्यूएबल सोलह परसेंट। मान के चलिए जो रिन्यूएबल सेगमेंट है ना, आने वाले समय में मेजर कंपनी का रेवेन्यू सोर्स लाता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि रिन्यूएबल में आपको देखने को मिला ही कि कंपनी ने कितने डील्स भी अभी लॉक करी है, तो ये आने वाले समय में सबसे फोकस पर रहेगा। उसके बाद आप देखेंगे ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन 46% अभी ज़रूर करता हुआ देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें कंपनी का जो रिटेल कस्टमर बेस है वो 3 मिलियन से 12 मिलियन, 30 लाख से 1 करोड़ 20 लाख तक के कस्टमर्स है कंपनी के पास, जो कंपनी ने एक्विजिशन किया था अभी ओडिशा डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस का, उसके बाद से। अदर्स में एक परसेंट आ जाता है। अब अदर्स में कौन कौन सा आता है जिसमें दोस्तों आपको देखने को मिलता है satellite communication, investment business, company का इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट बिजनेस, ये सब जनरेट करते हैं। फोकस किस पे करना है? फोकस सिर्फ एक चीज़ पे करना है जिसको मैं कहूँगा renewable. Renewable is the key to success, renewable is the key to success, ये बात आप समझ के चलिएगा। कंपनी रिन्यूएबल के ऊपर इतना फोकस क्यों कर रही है? बिकॉज रिन्यूएबल एनर्जी सेगमेंट में आप समझ के चलिए ये एक डोमिनेंट पोजीशन पे है, भली वो ईवी के ऊपर ही हो। ईवी देखिए कितना फोकस कर रही है, ईवी के बैटरीज बनाती हुई देखने को मिल रही है, ईवी के अंदर इतना फोकस कर रही है कंपनी, ये अपने आप में बेहद इंपॉर्टेंट है। प्रेफरेंशियल इशू दोस्तों आपको देखने को मिलेगा, कंपनी ने लाया था एफ ट्वेंटी वन में, जिसमें कंपनी ने 49 करोड़ इक्विटी शेयर्स जो है कंपनी के प्रमोटर्स इन सबको टाटा सन्स को दिए थे 53 रुपीज़ पर शेयर पे। और इस प्रोसीड का मतलब क्या था? ताकि रीपेमेंट हो सके डेट्स जो भी सब्सिडरीज में, और कंपनी ऑलमोस्ट देखिए डेट फ्री आपको आने वाले समय में ज़रूर होती हुई देखने को नहीं मिल सकती है। समझिए मैं क्यों कह रहा हूँ कि डेट फ्री होना इनके लिए बहुत मुश्किल है, बिकॉज एक पावर जनरेशन कंपनीज के लिए क्या होता है ना, एक हाई कैपिटल इंटेंसिव बिजनेस है, यहाँ पे हाई कैपिटल लगता हुआ देखने को मिलता है, छोटे मोटे कैपिटल में होता नहीं है। और हाई कैपिटल चाहिए तो देखिए कंपनी के पास ज़रूरी नहीं कि हर बार ही कैश रहे, कंपनी को हमेशा दोस्तों थोड़ा बहुत डेट का सहारा लेना पड़ता है, इसलिए डेट फ्री होना बहुत मुश्किल है। ज़रूर कंपनी अपने डेट को कम कर रही है, बोरोइंग्स को भी कम करने की कोशिश कर रही है, बट ओवरऑल दिक्कत वाली बात नज़र नहीं आती है। अब दोस्तों बताने का रीज़न क्या था, बिकॉज ये जो रोज़ रोज़ आप देखते ना कि स्टॉक बढ़ नहीं पा रहा है, क्या हो रहा है, मैं आपको कहूँगा दोस्तों सिर्फ 2 से 3 साल इस शेयर को दीजिए, तो यही चीज़ों के ऊपर फोकस करना है। मैं आपको क्या कह रहा हूँ, सिर्फ 2 साल से 3 साल दीजिए शेयर को, 2 से 3 साल में आपको देखने को मिलेगा स्टॉक के अंदर जिस प्रकार का चेंज आएगा ना वो बहुत मैसिव रहेगा। मैं इसलिए दोस्तों कह रहा हूँ बिकॉज समझिए आज आज की आपको रोज़ गिरावट देखने को मिलती है, इसमें कोई डाउट नहीं है, स्टॉक बढ़ नहीं पा रहा है इसमें कोई डाउट नहीं है, स्टॉक एक अंडर परफॉर्मर है बाकी पावर स्टॉक से कंपेरिजन में, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन ये है कि देखिए कंपनी काम तो कर रही है ना, कंपनी के पास आप देख रहे हैं लगातार ऑर्डर्स मिल रहे हैं।
अभी भी अगर आप देखेंगे कंपनी के पास करीबन 47,779 करोड़ की सेल्स होती हुई देखने को मिल रही है, तो लगातार सेल्स बढ़ रही है। ज़रूर ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है वो इतना ज़्यादा नहीं है, बट मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में बढ़ेगा। डिविडेंड यील्ड भी ठीक ठाक आपको देखने को मिलती है। कंपनी के पास अभी फ्री कैश फ्लो नहीं है, बट ओवरऑल मुझे लगता है कि जो दिक्कतें हैं वो यहाँ पे ज़्यादा नज़र नहीं आ रही है एज़ कंपेरिजन टू बाकी सब कंपनीज, बिकॉज बाकी सब कंपनीज पर अगर आप देखेंगे बहुत डेट है, इसके ऊपर इतना डेट नहीं है। ये एक अच्छी बात आपको देखने को मिलेगी, डेट है लेकिन इतना डेट नहीं है। और आने वाले क्वार्टर्स में दोस्तों अगर नंबर्स थोड़े से सुधरते हुए देखने को मिल जाते हैं तो आप मान के चलिए यहाँ से शेयर्स जो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। जस्ट अभी एक कंसोलिडेशन वाले फेज़ में, अब वो कंसोलिडेशन वाला फेज़ कब ब्रेक होता है ये अपना आप में एक इंपॉर्टेंट बात है। अब कुछ टेक्निकली स्टॉक को समझ लेते हैं। अब टेक्निकली समझिए कंटिन्यूसली हो क्या रहा है। एक बात अगर आप देखेंगे तो स्टॉक इन लेवल्स के आसपास आके अटक रहा है, बार बार आपको देखने को मिलेगा इसी एक लेवल, इसी एक लेवल के आसपास आता है, वापस से शेयर अटकता है। बीच बीच में देखिए ब्रेकआउट यहाँ पे दिया लेकिन वो ब्रेकआउट सस्टेन नहीं हो पाया, फिर गिरावट हो गई। अभी स्टॉक अपने 50 DMA, 100 DMA को रिस्पेक्ट करके उनके ऊपर ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। कभी कभार 50 DMA के नीचे भी आ जाता है, बट दिक्कत क्या है कि लेवल्स जब तक दोस्तों ये वाले ब्रेक होते हुए देखने को नहीं मिलेंगे, ऊपर में कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है, ये वाला, ये वाला लेवल दोस्तों एक बार ब्रेक होगा उसके बाद जाके दोस्तों एक बड़ी तेज़ी बनेगी जो 250 का है। 250 का लेवल जब तक दोस्तों ये पास जाके रुक जाता है, बार बार वापस से गिर जाता है, एक बार अगर वो लेवल ब्रेक होता है तो टेक्निकली स्टॉक में दोस्तों ब्रेकआउट जो है वो कंफर्म है और फिर स्टॉक ऊपर जाता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन अभी क्या हो रहा है, बार बार इन्हीं लेवल्स के आसपास आता है और फिर ब्रेक डाउन हो जाता है। तो ये अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि स्टॉक में वो लेवल समझना पड़ेगा। जिनके पास भी, मैं तो आपको यही कहूँगा कि अभी ज़्यादा फोकस ट्रेडिंग के बजाय इसमें इन्वेस्टिंग पे करिए। Tata Power डेफिनेटली देखिए पास्ट में भी रिटर्न्स काफ़ी बढ़िया दिए हैं, ऐसा नहीं कहता हूँ कि देखिए पास्ट में रिटर्न्स दिए हैं तो आप स्टॉक में लीजिए, लेकिन हाँ यहाँ पर जिस प्रकार से दोस्तों पूरी इंडस्ट्री चेंज होती हुई देखने को मिल रही है, इवॉल्व होती हुई देखने को मिल रही है, प्लस ईवी के ऊपर तो फोकस है ही, तो आई थिंक ईवी भी अगर बढ़ता हुआ देखने को मिले, नहीं भी मिलता है ईवी तो याद रखिएगा जो कार्स आई है वो की जाएगी थोड़ी ईवी के लिए। यहाँ पे डेफिनेटली जो कामकाज हो रहा है बैटरीज का भली वो आपको देखने को मिलता है यहाँ पे इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन, तो उसका अभी कामकाज कौन कर रहा है, Tata Power करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो आई थिंक ये आने वाले समय के अंदर भी फोकस में रहता हुआ देखने को मिलेगा। एंड ईवी अगर इंडिया के अंदर सक्सेस हो गया तो I think definitely Tata Power आपको काफ़ी जगह दिखने वाला है जहाँ पे इनके चार्जिंग स्टेशन होंगे, तो अनडाउटेडली उसका एक मेजर इसको फ़ायदा तो मिलेगा ही मिलेगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.